Hello everyone, welcome to study IAS। आज जो मैं टॉपिक या फिर आप कह सकते हैं न्यूज़ डिस्कस करूंगा, बेसिकली दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं डिफेंस सेक्टर की तरफ से, और बात आ रही है दोस्तों पहला sixth generation jet stealth bomber आप कह सकते हैं उसकी बात करी गई है। मतलब कि एक तो जेट है आपका और एक स्टील्थ बॉम्बर है, दोनों की बात यहाँ पे करी गई है। अब तक दोस्तों ये माना जा रहा है कि ये दुनिया का मोस्ट एडवांस मिलिट्री aircraft का खिताब जो है वो इसको मिलेगा। अगर आप इमेज में देखेंगे ना तो मेरे को जब मैंने पहली बार इसको देखा था मुझे यूएफओ की याद आई थी, किसी एलियन का आप कह सकते हैं ये आप कह सकते हैं शिप है बेसिकली, तो मुझे वैसा लगा ये देखने में। आप लोग कैसा लगा बताइएगा। आज हम इसके बारे में बात करेंगे, जैसे कि जो यूएस की एयरफोर्स है उसने शेड्यूल किया है कि वो फ्राइडे को, यानी कि ओके उसने क्या किया फ्राइडे को यहाँ पे शेड्यूल कर दिया था, इसको रिवील किया बेसिकली फ्राइडे को ही। ओके, आज की वीडियो में सब कुछ डिस्कस करेंगे, क्या है ये, क्या बातें हैं, सब कुछ हम पढ़ने वाले हैं, मजा भी आएगा आपको। कोई भी अगर आपको यहाँ पे बताना है तो बताइएगा, लेकिन आपको बताना है कि भारत के अंदर इंडिया के पास कौन सा aircraft है जो कि सबसे ज़्यादा एडवांस माना जाता है अब तक का, तो उसका नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। चलिए अब चालू करते हैं। जीरो परसेंट की ईएमआई की फैसिलिटी अनअकैडमी आपको दे रहा है। बारह दिसंबर से सी सेट की क्लासेज लाइव हो जाएंगी, फायदा उठाइए इसका। साथ ही फ्री इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी अवेलेबल है, आप लोग इसका फायदा भी उठा सकते हैं। डाउट सॉल्विंग सेशन है आप लोगों के लिए, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। ईपीएफओ क्लासेस भी लाइव हो चुकी हैं, इसका बेनिफिट आप लोग जरूर लीजिएगा। अब बात करते हैं कि करके किस तरीके से आपको यहाँ पे मोस्ट एडवांस मिलिट्री aircraft देखने को मिलता है। अब तक का दुनिया में ऐसा बनाया ही नहीं गया, तो बनाने की बात भी यहाँ करी गई है। US Air Force जो है उसने यहाँ पे आप कह सकते हैं रिवील किया बेसिकली B-21 Raider को, इसका नाम ये रखा गया है, और बोला जा रहा है कि ये मोस्ट एडवांस मिलिट्री aircraft है। यूएस ने दोस्तों यहाँ पे बनाया है एक नया stealth bomber. पहली बार दोस्तों आप कह सकते हैं तीस सालों में पहली बार ऐसा हमें देखने को मिलता है कि यूएस एक stealth bomber बनाता है। इसको बनाया गया है Northrop Grumman के द्वारा। एक और बात दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो उनका मतलब कि जो यूएस का पहले जो long range strategic bomber jet था वो रिप्लेस होगा, ओके, और उसके जहां पे आप कह सकते हैं रिप्लेस किसके द्वारा किया जाएगा, B-1 Lancer हो गया और B-2 Spirit aircraft जो है इनको रिप्लेस करके आपका B-21 Raider यहाँ पे हमें देखने को मिल सकता है। रेडर आप मान लीजिए, नाम में ही दम है इसके। B-21 दोस्तों इसे डेवलप्ड किया गया है with a budget around twenty five point one billion dollar का, बहुत पैसा है, और ये एलोकेट किया गया था US Air Force के द्वारा दो हज़ार दस में। इस तरीके से आप मान सकते हैं। छह और यहाँ पे बॉम्बर को बनाया जाएगा, ओके, Palmdale के अंदर at about two billion dollar per aircraft के तौर पे। तो इस तरीके से आप मान सकते हैं अगर छः हैं तो लगभग बारह बिलियन और पैसा इस पर खर्च किया जाएगा। और एक्सपेक्टेड है दोस्तों ये सभी अगले साल दो हज़ार तेईस तक हमें यहाँ देखने को मिल जाए। Aircraft दोस्तों यहाँ पे अवेल किया गया है at the Northrop Grumman's facility. यहाँ पे बता दूं जो यहाँ पे Palmdale में ही है, कैलिफोर्निया, उधर में ही आप कह सकते हैं इसको रिवील भी किया गया है।
अब वर्ल्ड का पहला सिक्स्थ जनरेशन aircraft है, क्या मतलब इतना बड़ा नाम बता दिया है दुनिया भर में अगर इसकी कंपेरिजन होता है तो क्या है ये? देखिए पहला सिक्स्थ जनरेशन aircraft बताया गया इसको, B-21 Raider इसका नाम रखा गया है और डिजाइन किया गया है इसमें कि ये कैरी आउट कर सकता है बहुत दूर तक बॉम्बिंग, न्यूक्लियर मिशन वगैरह में आप लोग इसको यूज कर सकते हैं। इस तरीके से इसके अंदर फैसिलिटीज लगाई गई हैं। दोस्तों ये कैपेबल है कि अगर दुनिया की यहाँ पे कोई भी टफेस्ट चीज भी अगर आ जाएगी ना, उसको भी ये भेज सकता है, पेनेट्रेट कर सकता है, इतनी इसके पास पावर है। इस तरीके से इसको इतना फ्यूचरिस्टिक बनाया गया है और ये बात कंपनी ने अपनी वेबसाइट पे लिखा है। देखिए दोस्तों मैं बता दूं कि ये हर तरीके से है, रेंज भी है इसके पास, पेलोड भी है, सर्वाइबिलिटी भी है इसके पास और ये सब कुछ बताया जा रहा है। B-21 को डेवलप किया गया था नेक्स्ट जनरेशन के तौर पे कि इसके अंदर कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसी एडवांस नेटवर्किंग कैपेबिलिटीज डालेंगे जिससे कि ये दुनिया की एकदम आप कह सकते हैं, जिस तरीके से नाम बता दिया गया ना कि वर्ल्ड की यहाँ पे आप कह सकते हैं पूरे दुनिया भर में अब तक का मोस्ट एडवांस aircraft इसे बताया गया। क्यों? क्योंकि इसके अंदर चीज़ें, इसकी फैसिलिटीज, जो टेक्नोलॉजी इसमें यूज करी गई हैं वो सब कुछ बिल्कुल हाई एंड है। ओके, जो दुनिया के मोस्ट कॉम्प्लेक्स मिशन होते हैं ना उनमें इसको यूज किया जाएगा। तो आप मान सकते हैं कि इतनी बड़ी यहाँ पे आप कह सकते हैं जो आप कह सकते हैं यहाँ पे जो यूएस दावा करता हुआ हमें दिखाई देता है। और कंपनी भी दोस्तों, कंपनी भी इस बात पे नहीं हटती, कंपनी भी ये कहा है सब कुछ है इसके पास, दूर तक जा सकता है, कैरी कर सकता है चीज़ों को और सर्वाइव कर सकता है। ये बहुत बड़ी चीज़ है कि आप लोग टिके रहें, तो टिकने वाली बात भी इसके अंदर है। अब क्या बोलता है ये स्टील्थ फाइटर जो है, क्या और कुछ नहीं है। देखिए B-21 कैपेबल है कि ये यहाँ पे इंफॉर्मेशन भी ले सकता है अपने फ्रेंडली aircraft की, रेडार की, सैटेलाइट वगैरह की। इसके अंदर दोस्तों यहाँ पे इंटेलिजेंस यूज किया गया है बहुत अच्छे तरीके से आप कह सकते हैं इसको, ये यहाँ पे आप कह सकते हैं जो बनाया गया ना इसके अंदर सब कुछ यहाँ पे किया गया, जो आप कह सकते हैं जिसके पास ये है, मैं मानता हूँ, मुझे जहाँ तक इसके बारे में पता लगा, जो मैंने वीडियो भी देखी इसकी, काफ़ी तगड़ी यहाँ पे वीडियो बनाई थी, तो जो मुझे पता लगा उससे लगा कि यार ये तो सच में बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी है। जो शेप है इसका वो भी आप कह सकते हैं काफ़ी कुछ एरोडायनेमिक्स वगैरह भी यूज़ करके बनाया गया है। ये दोस्तों बताया जा रहा है कि ये यूएस बॉम्बर फ्लीट के लिए एक बैम मतलब बैकबोन की तरह आएगा, बहुत बड़ा बहुत बड़ा सपोर्ट दे रहा होगा ये जो पूरे यूएस के स्ट्रेटेजिक यहाँ पे स्ट्रेटेजी है उसको लेके। और दोस्तों ये मैंड और अनमैंड दोनों तरीके से उड़ाया जा सकता है। इसका क्या मतलब होता है? मैंड मतलब एक व्यक्ति इसके अंदर बैठेगा तब उड़ाएगा, और अनमैंड मतलब कि अगर आप लोग को इसको सिर्फ एक ऐसे मिशन में भेजना है जहां पे देर आर मोर यहाँ पे कह सकते हैं रिस्क है, आप लोग नहीं भेजना चाहते अपने यहाँ पे फौजियों को, तो आप लोग इसको बिना ही यहाँ पे किसी व्यक्ति को उस पर भेजे हुए भी ऑपरेट कर सकते हैं अपने घर बैठे। इस तरीके से आप मान लीजिए घर बैठे तो नहीं, आप लोग वेस्ट में बैठे कर रहे होंगे, लेकिन हाँ आप लोग अनमैंड भी यहाँ पे इसको यूज कर सकते हैं। बहुत बड़ी बात है ये। अब चाइना को यहाँ पे टारगेट भी किया गया। देखिए कंपनी यहाँ पे क्लेम करती है कि B-21 जो रेडर है ये पेनिट्रेट करता है दुनिया की जो भी यहाँ पे आप कहते हैं डिफेंस के लिए कुछ भी अगर है ना तो दुनिया में उसे वो पेनिट्रेट कर सकता है, इतनी उसके पास ताकत है।
ओके, यहाँ पे एक और बात बता दूं मैं कि जो चाइना के पास यहाँ पे aircraft है उनके पास लिमिटेड कैपेबिलिटीज हैं, इसको यहाँ पे बोला गया। चाइना क्लेम करता है कि उसने डिप्लॉय किया था एक रेडार जो कि डिटेक्ट कर सकता है स्टील्थियस्ट aircraft. इस तरीके से चाइना ने कहा था कि भाई साहब आप कितना भी ताकतवर ले आएंगे ना, हम लोग पता लगा लेंगे। इस बात को चाइना ने बोला। चाइना दोस्तों यहाँ पे बता दूं कि जो यूएस का stealth bomber है ये कई मतलब सालों से यहाँ पे हमें देखने को मिलता भी आ रहा है। और मैं बता दूं एक और बात इसको कि उन्होंने चाइना वालों ने ही अपनी तरफ से जो बिल्ड किया था उसका नाम था Xian S twenty stealth deep penetration bomber, कि वो चैलेंज कर सकता है पी ट्वेंटी वन को, B-21 को बेसिकली। ओके, तो इस तरीके से चाइना बिल्कुल टक्कर में है। चाइना खुद बोलता है कि हमारे पास ऐसा चीज़ है ना कि हम सब कुछ यहाँ पे आप कह सकते हैं पता लगा सकते हैं। ये चाइना बोलता है, क्लेम करता है, और यूएस इसके अपोजिट बोलता है कि आपके पास कितना तगड़ा डिफेंस सिस्टम होगा, हमारा वाला भेजने को तैयार है। तो आप लोग मान सकते हैं बढ़िया टक्कर दे रहा अच्छी खासी। इसी बात को देखते हुए यहाँ बताऊं मैं आपको, तो जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी के इक्विपमेंट एक्सपर्ट हैं फ्यू नाम है जिन साहब का, तो वो कहते हैं कि ये काफ़ी डिफिकल्ट है किसी जेट के लिए कि वो जो चाइना का डिफेंस है इसे पेनेट्रेट कर सकें। वो यहाँ पे आप कह सकते हैं लॉन्ग रेंज जो मिसाइल्स हैं उन तक को यहाँ पे डिटेक्ट कर सकता है। तो ये सब, ये मतलब चाइना इस बात पे अड़ा हुआ है और आप कह सकते हैं यूएस अपनी बात पर अड़ा हुआ है। अब हमको यहाँ देखने को मिल सकता है कि अगर कभी इन फ्यूचर में कुछ अगर ऐसा होता है तो वो देखने लायक होगा कि किसने यहाँ बात सही कही कि भाई B-21 सही निकला या फिर जो इनका ये इतना बड़ा था एच सियान एच ट्वेंटी जो है जिन्होंने इतना बड़ा नाम दे दिया, तो कौन सा जीतेगा। मेरा जा रहा है B-21 पे, आप लोग अपना वोट बता दीजिएगा कि आपको क्या लगता है कौन जीतेगा। अब इसके पहले जो थे उनके बारे में बताऊं मैं आपको। देखिए B-21 जो रेडार, रेडार है बेसिकली Raider, इसके पास काफ़ी सारी सिमिलरिटीज़ हैं इसके पुराने वालों में से। जिस तरीके से ये यहाँ पे उड़ता है, मतलब जो फ्लाइंग विंग का कॉन्सेप्ट है, जैसे कि आप लोग मैंने फोटो पे स्टार्टिंग में ही दिखाया था कि इस तरीके से बहुत अच्छा फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन इसका यहाँ पे लाया गया है। कुछ इस तरीके से मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आप मान लीजिए इस तरीके से इसके विंग्स यहाँ पे रखे गए हैं। तो ये काफ़ी फ्यूचरिस्टिक है और इसको यहाँ पे पुराने वाले से भी यूज़ किया गया है। ओके, काफ़ी अच्छा इसके अंदर इंजन यूज़ किया गया है, कन्फिग्ड यहाँ पे इंजन है। ओके, और सब कुछ मतलब उसके अंदर एक कॉम्बिनेशन है बढ़िया टेक चीज़ों का। जो जेट का एयर फ्रेम है दोस्तों ये स्मॉलर है B-2 से, और जो पेलोड की आप कहते हैं कैपेसिटी है ये भी ज़्यादा बढ़ा दी है। बॉम्ब्स को यहाँ पे ले सकता है और यहाँ पे मिसाइल वगैरह को आगे कर सकता है। ओके, सिग्निफिकेंटली दोस्तों ये चीपर रहेगा B-2 से। ओके, और साथ ही साथ ये ईजी रहेगा कि हम लोग इसे खरीदें और मेंटेन कर सकें। B-2 दोस्तों काफ़ी एक्सपेंसिव है और उसमें काफ़ी सारा पैसा भी चाहिए, लोगों की ज़रूरत होती है। पर वहीं बात करें B-21 के बारे में तो ये काफ़ी सिग्निफिकेंटली लोअर है पैसे में भी, मैन आवर्स भी कम चाहिए यहाँ पे, और साथ ही इसको खरीदना भी बहुत आसान है। तो इस तरीके से यहाँ पे इन्होंने इस बात को बताया है। ओके, तो ये सारी बातें हैं जो कि आप लोग मान लीजिए कि पैसा भी कम लगता है और उसके बाद यहाँ पे फैसिलिटीज़ भी ज़्यादा दे रहा है ये। ओके, और ये काफ़ी अच्छी बात है कि इसके अंदर पैसा कम लग रहा है, क्योंकि एक सरकार यही चाहती है कि भाई जो वो लोग यूज़ कर रहे हैं ना उसको भारी मात्रा में ले सकें, और भारी मात्रा में कैसे ले सकते हैं जब वो पैसा कम ले रहा होगा। इस तरीके की यहाँ पे हमें सिमिलरिटीज़ देखने को मिलती हैं। ओके दोस्तों, तो I hope कि आपको मजा आया होगा आज की वीडियो में। मुझे काफ़ी अच्छा लगता है जब ऐसे डिफेंस की कोई चीज़ आती है तो मुझे काफ़ी मजा आता है इन चीज़ों को पढ़ने में कि भाई क्या है ये, कितना तगड़ा ये काम कर सकता है। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मजा आया होगा तो बताइएगा, नहीं आया तो वो बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.